अबर जनपत पौडी से है जहां लगदाख टैंक हादसे में शहिद हुए भारती सेना के डी एफ आर शहिद भुपेंद्र नेगी को मंगलवार को अंतिम विदाई दी गई बतादे की शहिद भुपेंद्र नेगी पौडी जीले के बिशेल्ड गाउं के रहने वाले थे जिसके चलते शहिद जवान भुपेंद्र नेगी को और उनका पार्थिव शरीद सेन सम्मान के साथ पाबो ब्लॉक के बोडोली घाट लाया गया जहां शहिद के बेटे ने रोत हुए उन्हेश्ट अधान जली देकर अंतिम विदाई दी दरसल लदाख में श्योक नदी का जलिस्तर अचानक बढ़ने से टी-72 टैंक के साथ नदी पार कर रहे डी-एफ-आर भुपेंद्र नेगी समेद पाच अन्य जवान शहिद हो गय थे इस भावपल में कैबिनेट म अंत्री धन्सिंग रावत ने कहा कि यहां देश के लिए भावुक पल है लेकिन भुपेंद्र की शहादत देश के लिए गौरो का पल है पॉड़ी से मुकेश कचेती की खासरिकूद मतीजा जवादेश के लिए बीर वा सहीद वा इसी से खुशी है असाथ दुखी आई कि उसके चोड़ी में हमारे दुख की बात भी है क्योंकि चोकी फौज में हम जाते हैं तो इसी सपत के साथ में जाते हैं देश के लिए इस तरह से बल्दान ऐनसे का मौका मिले और इस वएसे जवान को हमारे देश के लिए साहद की और दुखी गड़ी की बात इस्विए है कि अभी सारे परीजन तार्यु यहां पर हम लोगर्ग के कद्प्त में हैं और सावाइक है कि इनसान होने के नाते थोड़ा सा रुपकी बातो ही है तो कि इसके परवार में उसके बच्चे छोटे बच्चे हैं इनकी देखवाल की जानी है और उसके लिए अम यह तक बर्साथ परियास करें कि आगे उनकी यो तोची दिखवालो और जो भी उनको लाग ही है हम सब लोग उनके अंतेष्टे पे आए हैं मैं सबसे पहले तो सरकार की तरफ से अपनी तरफ से छेत्रवासियों की तरफ से उनको सर्दा सुन्देनी आ रखा हूं और हमारे छेत्र का कई जावाद जो है सेना में सहीद होते हैं और मैं स्वर्गी अटल भ्यारी बाज जी को धन्यवाद देना चाहता हूं कि जब वो प्रदान मंत्री बने तो तब उन्होंने एक अनियम बनाया कि हर सहीद जो भी सहीद होगा उसके घर में ही असैनिक सम्मान के साथ उनके इंत्रिष्टी की जाएगी और सहीद परिवारों को जो है उचित मौपजा भी दिया जाएगा सहीद परिवारों को पेट्रोल पंपी दिये गए हैं तो अटल जी कवी मैं आज यहां पर धन्यवाद देना चाहता हूं कि उनके सासनकाल में बड़ा काम